अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हिंदी speech therapy की इस वीडियो में फिर से आपका खैर मकदम है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे टंग टाई के ऊपर। दोस्तों, क्या होता है, बहुत से बच्चों को टंग टाई की प्रॉब्लम होती है। अब टंग टाई होता क्या है, देखिए दोस्तों, जैसे हमारी जीभ के नीचे जो धागा होता है वो कई बार आगे तक होता है। जैसे कि आप देख पा रहे होगे, ये धागा, ये धागा नीचे की तरफ, ये धागा कई बार आगे तक होता है, यहाँ तक होता है, यहाँ तक। यहाँ तक होने की वजह से हमारी टंग प्रॉपर वर्क नहीं कर पाती और जो हमें कॉन्सोनेंट प्रोनाउंस करना होता है वो हम प्रोनाउंस नहीं कर पाते। मान लीजिए हमें ट बोलना है तो जब हमारी जीभ ऊपर तक नहीं जाएगी, यानी कि ऊपर नहीं लगेगी, तो हम ट नहीं बोल पाएंगे। हमें त बोलना है, अगर हमारी टंग दांतों तक नहीं लग पाएगी तो हम उसको नहीं प्रोनाउंस कर पाएंगे। ठीक है, तो काफ़ी ये प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है और बच्चा तुतलाने लग जाता है और वो बड़ा होने के बावजूद भी तुतलाता रहता है। हालांकि डॉक्टर इसका ऑपरेशन कर देते हैं, इसका सर्जन जो होते हैं इसको चेक करके थोड़ा सा कट मार देते हैं ताकि टंग ऊपर उठ जाए। और लेकिन दोस्तों कई बार क्या होता है, आप पेरेंट्स की अवेयरनेस ना होने की वजह से वो बच्चे को टंग टाई का ऑपरेट नहीं करवा पाते, वो बड़े हो जाते हैं। ठीक है, अब कई बार डॉक्टर्स ही मना कर देते हैं कि आप थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि स्किन भी काफ़ी हार्ड हो जाती है और कट में थोड़ा इन्फेक्शन के भी चांसेस होते हैं। हालांकि इतना ज़रूरी नहीं है, चांसेस कम हैं, लेकिन कई बार वो डॉक्टर भी बोलते हैं, सर्जन भी इसका हो जाएगा, लेकिन उसको सामने वालों को डर लगता है, अभी मुझे कट लगवाना पड़ेगा, ऑपरेशन करवाना पड़ेगा। तो बिना ऑपरेशन करवाए भी हम इस चीज़ को ठीक कर सकते हैं। तो वो कैसे ठीक कर सकते हैं, तो उसकी कुछ एक्सरसाइज, कुछ therapy हैं जिसके ज़रिए हम इसकी प्रैक्टिस से हम अपने तुतलाने को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। ठीक है, तो आज हमें उन्हीं एक्सरसाइज के बारे में, उन्हीं टेक्निक्स के बारे में बात करेंगे। दोस्तों क्या होता है, हमारी जो टंग होती है, ये जो धागा होता है ये ऊपर ही नहीं लगता, तो हमें ऊपर कैसे बचाएं, तो हमें इसके लिए कुछ एक्सरसाइज करनी होगी। एक तो हमें टंग टाई, अब इसमें हमें खिंचाव करना होता है। हालांकि आपके यहाँ पर नीचे की साइड कुछ दिन दर्द भी होगा, तो आप कोई भी एक्सरसाइज करें धीरे धीरे करें। ठीक है, तो एक इसमें एक्सरसाइज है Tongue exercise, उसमें क्या करना है, आपको जीभ को पूरा बाहर निकालना है। कैसे, इससे आपका नीचे वाला धागा खींचेगा और वो शुरू में नरम पड़ेगा। कोई भी एक्सरसाइज आपने पहले ज़्यादा नहीं करनी, अगर आप ज़्यादा खिंचाव डाल दोगे धागे को तो उसमें ब्लड भी आ सकता है। धीरे धीरे आप एक्सरसाइज को करोगे, इससे क्या होगा, आपका जो क ख ग वाला वर्क है, जो वो कॉन्सोनेंट है, अगर उसमें तुतलाहट है वो भी दूर होगी, क्योंकि इसमें पीछे वाले पार्ट पे जोर पड़ता है और नीचे भी जोर पड़ता है। अब इसकी आप एक्सरसाइज करोगे, आप दो मिनट तीन मिनट एक्सरसाइज करोगे, धीरे धीरे खिंचाव पैदा होना शुरू हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद अलावा जो दूसरी एक्सरसाइज है वो क्या करोगे, मूव टू सॉफ्ट पैलेट, पीछे की तरफ मूव करोगे, टंग को, टंग को ऊपर लगाओगे और पीछे की तरफ मूव करोगे। कैसे, ऐसे पीछे की तरफ लेके जाओगे, इसमें जो आपके ट ठ ड वाले कॉन्सोनेंट है वो भी क्योर होंगे और टंग भी जितनी पीछे जाएगी उतना ज़्यादा अच्छा होगा। अगर आपकी टंग ऊपर तक नहीं जा रही है तो थोड़ा सा मुंह को थोड़ा कम खोलिए और पीछे तक लेके जाइए, ठीक है। इसी तरह एक एक्सरसाइज जब कुछ दिनों बाद इसकी प्रैक्टिस हो जाए मूव टू सॉफ्ट पैलेट वाली, तो एक एक्सरसाइज करनी है move to soft palate with finger, यानी फिंगर से जब पीछे तक लेके जाना है। क्या होता है, हमारी जितनी पीछे जाती है वो हम खुद ले जाते हैं, लेकिन जब फिंगर से, से लेके जाते हैं तो वो ज़्यादा पीछे तक जाती है। कैसे, देखिए ज़रा, ऐसे पीछे तक ले जाते हैं, इससे हमारे जो धागा में खिंचाव पड़ना शुरू हो जाता है। इसके अलावा जो अगली एक्सरसाइज है उसमें क्या करना है, मुंह को खोलना है, जितना ज़्यादा आप मुंह खोल सकते हैं उतना ज़्यादा खोलें और टंग को ऊपर की तरफ लगाएं। कैसे, यानी कि आपका नीचे वाला जो ऊपर जाएगा, ऊपर वाला जो ऊपर ही रहेगा, ठीक है। नीचे वाला जो ही मूव करना है, इससे पूरा खिंचाव पड़ेगा और जितना ज़्यादा खिंचाव पड़ेगा उतना ज़्यादा अच्छा होगा। इसमें क्या होगा, इससे लेंथ भी बढ़ सकती है आपकी, यानी कि कई बार छोटी टंग होती है वो भी बढ़ेगी क्योंकि पूरा टंग में खिंचाव होगा और जो त थ द वाले कॉन्सोनेंट है वो भी क्योर होंगे, ट वाले भी कॉन्सोनेंट आपके कवर होंगे और तुतलाना आपका ठीक हो जाएगा। तो जितना ज़्यादा हम टंग पे खिंचाव डालेंगे, टंग धागे पे खिंचाव डालेंगे, उतनी हमारी जो टंग टाई की वजह से जो तुतलाने की प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएगी। तो दोस्तों ये थे कुछ आ, हमारे टेक्निक जिससे हम अपनी टंग टाई की जो प्रॉब्लम है बिना ऑपरेशन के हम ठीक कर सकते हैं और ये डेफिनेटली हो जाती है। बहुत कम चांसेस होते हैं कि हमें इसका ऑपरेशन करवाना पड़ेगा। अगर आप ये एक्सरसाइज रूटीन में करें तो ये आपकी जो तुतलाने की प्रॉब्लम है बिल्कुल ठीक हो जाएगी। लेकिन दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखें, शुरू शुरू में ज़्यादा मत करें, क्योंकि मैं बार बार ये बात रिपीट कर रहा हूँ, ज़्यादा करने से ब्लड निकलेगा और कुछ भी इन्फेक्शन भी हो सकता है, तो ज़्यादा ना करें। देखो दोस्तों, कोई भी हम एक्सरसाइज करते हैं, फिजिकल एक्सरसाइज करते हैं, जैसे जॉगिंग करते हैं, रनिंग करते हैं, ठीक है, एरोबिक्स करते हैं, तो हमारे मसल्स पेन करते हैं। अब इसकी एक्सरसाइज करेंगे तो ये भी ये भी मसल्स की एक्सरसाइज है, तो इससे भी आपके पेन होंगे। तो आप ज़्यादा ना करें और धीरे धीरे करें। शुरू में धीरे, जैसे जैसे आपको आदत पड़ती है तो जितना ज़्यादा खिंचाव डालोगे उतना ज़्यादा अच्छा होगा और और आपका तुतलाना डेफिनेटली ख़त्म हो जाएगा। आपको इसके अलावा कोई दिक्कत आती है तो आप हमसे कोर्स भी ले सकते हैं। तुतलाना ठीक करने के लिए हम कोर्स भी देते हैं, वो कुछ ही दिनों में हम तुतलाने को बिल्कुल ख़त्म कर देते हैं और पूरी गारंटी से देते हैं और हंड्रेड परसेंट क्योरेबल होता है। किसी भी कॉन्सेंट में आपको प्रॉब्लम होती है तो आप हमसे बेझिझक कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए खुदा हाफिज़, बाय।